जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel free job posting में। आज के इस वीडियो में हम जो है डिस्कस करने वाले हैं आपके बीआरओ की recruitment के बारे में। दोस्त आपको बता दें कि बीआरओ के ड्राइवर के सबसे ज़्यादा पदों पर भर्ती और साथ में आपके यहाँ पे अन्य पदों पर जो vacancy है उसके रिगार्डिंग यहाँ पे कंप्लीट जानकारी डिस्कस करेंगे। कब से आप अप्लाई करेंगे, लास्ट डेट क्या रहेगी, साथ में आपका जो नोटिफिकेशन होगा, साथ में दोस्तों आपकी जो अन्य जानकारी है वो भी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्या आपकी एज लिमिट रहेगी और आपके यहाँ पे जो है संपूर्ण जानकारी डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों जो भी नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, तो सभी कैंडिडेट वहां से जाकर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको वहीं पर मिलेगा और आपकी अन्य जानकारी जो नोटिस वगैरह होते हैं वो आपको सबके सब टेलीग्राम पे मिलते रहते हैं। तो सभी भाई को आप जो है एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जाकर टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करें। अभी यहाँ पे दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़ इसमें जो है आपकी यहाँ पे पद जो है किस किस के पद यहाँ पे रखे गए हैं वो यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो आपकी जो vacancy है वो यहाँ पे कुक, ड्राइवर और इसके साथ ही आपका vehicle mechanic, watchman, radio mechanic. दोस्त लगभग आपकी यहाँ पे जो vacancy है वो 1300 प्लस vacancy यहाँ पे रखी गई है। और आप सभी जो है यहाँ पे काफ़ी कैंडिडेट परेशान है कि सर असम राइफल का recruitment आ चुका है, बीएसएफ का जो recruitment है उसके रिगार्डिंग जो है कंप्लीट जानकारी दीजिएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि ड्राइवर जो है उसमें सबसे ज़्यादा पद यानी लगभग 455 vacancy आपकी रहेगी। व्हीकल मैकेनिक जिसमें 201 vacancy, वॉचमैन जिसमें एक सौ सड़सठ vacancy, रेडियो मैकेनिक जिसमें आपके 210 vacancy और टोटल जो vacancy की बात करते हैं दोस्तों जो आपका यहाँ पे 1310 vacancy का नोटिफिकेशन आने वाला है। इसके साथ ही यहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी थोड़ा सा डिस्कस करते हैं और मेन टॉपिक जो है आपके उसी की ओर हम आते हैं, लेकिन एक बार थोड़ा सा जान लीजिएगा। ये जो आपकी कुक की vacancy रहेगी आप दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ड्राइवर की बात करें तो इसमें भी आप दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बट आपके पास एडिशनल जो है आपके पास लाइसेंस भी होना आवश्यक है। इसके अलावा जो यहाँ पे जितनी भी पोस्ट आपकी रहेंगी जैसे व्हीकल मैकेनिक या फिर वॉचमैन या रेडियो मैकेनिक, इनमें सब में अपनी रिलेटेड फील्ड रिलेटेड होना चाहिए। साथ में आपका दसवीं पास कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। मैकेनिक के लिए यहाँ पे यही है कि आप आईटीआई पास कैंडिडेट होने चाहिए। इसके साथ ही यहाँ पे थोड़ा सा एज के बारे में भी डिस्कस किया जाए, क्योंकि और आपका जो मेन टॉपिक है कि कब से हम अप्लाई करें तो वो भी मैं बात करने वाला हूँ, लेकिन मेन टॉपिक जो है कुछ बच्चे नए आए होंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। मिनिमम जो एज रहेगी वो अट्ठारह साल रहेगी, मैक्सिमम आपका सत्ताईस साल रहेगा। एज में छूट मिलने वाला है यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का, एस सी एस टी को यहाँ पे पाँच साल का एज रिलैक्सन मिलने वाला है। इसके साथ ही यहाँ पे अगर हम बात करें थोड़ा सा ट्रेड की रिगार्डिंग, जो आपकी कुक ट्रेड है उसमें 18 से 25 साल एज रहेगी। इसके साथ ही यहाँ पे व्हीकल मैकेनिक की बात करें तो थोड़ा सा बता देते हैं आपको 18 से 30 साल, वाह। इसके साथ ही यहाँ पे ड्राइवर की जो vacancy है उसमें आपको बता दें दोस्त, तो आपका जो यहाँ पे एज रहेगा वो 18 से 27 साल यहाँ पे रहने वाला है। तो सभी कैंडिडेट यहाँ पे जो है अपना डाटा को नोट करते जाइएगा। मैं आपको जो है मेन टॉपिक भी जो अभी आ रहा हूँ, नोटिफिकेशन की ओर आ रहा हूँ, बट मैं थोड़ी चीज़ें जो आपको बताना चाहूँगा ताकि जो आपकी कोई दिक्कत ना आए। कोई फ़ी वगैरह ज़्यादा नहीं होती है, मात्र पचास रुपये जो होता है वो आपका यहाँ पे रहता है, जो आपके जनरल ओबीसी या डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए। अब हम बात कर लेते हैं जो आपका यहाँ पे महत्वपूर्ण टॉपिक है उसकी ओर। यहाँ पे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो हमने डिस्कस कर ली है। हालांकि एजुकेशन क्वालिफिकेशन को थोड़ा सा सिलेक्शन प्रोसेस भी देख लेते हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चे सिलेक्शन प्रोसेस को भी जो है दरकिनार नहीं कर सकते। तो दोस्तों सबसे पहला काम एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप सभी एग्ज़ाम की तैयारी तो करना ही पड़ेगा। उसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल एग्जामिनेशन, एक सिंपल सी प्रोसेस आपकी यहाँ पे रखी जाती है। अब मैं बात करता हूँ मेन जो आपका यहाँ पे नोटिफिकेशन की। आप सभी ने देखा होगा दोस्त, असम राइफल का नोटिफिकेशन आपका आधिकारिकली जारी कर दिया गया। हालांकि एक बार वेबसाइट पर नहीं मिल रहा होगा, लेकिन बाहर तो जो कि आ चुका है। बीआरओ में भी ऐसा ही होता है कि आपकी जो है दोस्त डीओपी की vacancy जो है डीओपी की साइट पर आपकी vacancy को जारी किया गया जाता है। इसके अलावा अभी मैं बात करता हूं बीआरओ की, तो बीआरओ का भी vacancy दोस्त आपके सामने यहाँ पे आप सभी को बता दें, आपके vacancy जो है नोटिफिकेशन आपका जल्दी आपको आधिकारिक वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। आपको सभी को एक चीज़ और इम्पोर्टेंट चीज़ हम बता दें कि जो बीआरओ का recruitment का notification है दोस्त, वो आपका बहुत जल्द आपको साइट पर देखने को मिलेगा। उससे पहले आपका यहाँ पे डीओपी की जो वेबसाइट है और आपका एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है उसमें आपको देखने को मिलेगा। अब सवाल आता है कि ये कब तक देखने को मिलेगा। साथ में दोस्तों आपने देखा होगा कि दोस्त आपकी एक भर्ती थी असम राइफल, जो कि थोड़ी लेट हुई है अब की बार, और ऐसे ही करके क्योंकि बीआरओ का भी recruitment आपका जारी हो जाता, लेकिन बीआरओ भी असम राइफल की तरह ही लेट किया जा रहा है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ बता दें कि भर्ती जो है बिल्कुल फिक्स है, vacancy आना बिल्कुल जो कि लाजमी है दोस्त, ज़रूर जो आपकी vacancy हमेशा आती है, तो अब की बार भी vacancy आएगी। दोस्तों आपको बता दें कि अभी आप देख सकते हैं बीआरओ की ऑफिशियली साइट में हैं हम, और बीआरओ का यहाँ पे कोई भी अपडेट आपका जो होता है वो यहाँ पर जारी किया जाता है, लेकिन vacancy का जो notification होता है वो आपका यहाँ पे बता दें आपको कि एक मिनट भाई, चलते रहते हैं। बीआरओ का जब ऑफिशियली नोटिफिकेशन की बात करते हैं दोस्त, तो सबसे पहले आपको हमारे पास देखने को मिल जाता होगा और आपको जो है हम लगातार अपडेट कर देते हैं कि आपका जो भी नोटिफिकेशन हमारे पास सबसे पहले आता है। तो बीआरओ का जैसे ही नोटिफिकेशन आता है तो हम आपको अपडेट लगातार कर देते हैं। अभी हम जो है यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है डिस्कस करें दोस्त, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है? सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एक ही है कि दोस्त आपका जो बीआरओ का recruitment है, बीआरओ का recruitment डेट की बात कर लें तो आपका अक्टूबर मंथ का, अक्टूबर मंथ का लास्ट वीक तक आपका बड़ा अपडेट देखने को मिलेगा। और आपके जो है यहाँ पे अप्लाई की बात करें तो दोस्त लास्ट वीक तक आपके स्टार्ट हो जाएंगे और आपके 45 दिन तक, 45 दिन तक आवेदन चलने वाले हैं। अभी देखिए कोई लास्ट डेट नहीं है, काफ़ी बच्चे सर बता दीजिए लास्ट डेट क्या है, हमें बीआरओ का एप्लीकेशन फॉर्म मिल गया है। भाई बीआरओ का एप्लीकेशन फॉर्म तो हम भी दे दें, लेकिन आपको पता है ना अभी भर्ती नहीं आई है तो कैसे बीआरओ का एप्लीकेशन फॉर्म आप ले रहे हैं और आप भी जो है गलती कर रहे हैं, क्योंकि पुराना एप्लीकेशन फॉर्म लेंगे तो आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा, न्यू एप्लीकेशन फॉर्म जारी किया जाएगा और उसी के बाद आपको आवेदन करना चाहिए। पहले आप आवेदन तो कर दोगे लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं होता है। तो आपकी जैसे ही भर्ती आएगी आपको मैं लगातार अपडेट करता हूं और इसका ऑफलाइन जो आवेदन जैसे ही स्टार्ट होगा उसी दिन आपसे जो है दोस्त साइट पर या फिर दोस्त आपको मैं टेलीग्राम पे भी अपडेट कर देता हूं और Offline form आपको जो है प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। प्रोवाइड करवाने में हम भी टाइप करके आपको दे सकते हैं, लेकिन जब तक भर्ती नहीं आती है, जब तक एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में नहीं आती है, तब तक आपको हम आवेदन नहीं दे सकते। और एक ये भी कारण रहता है कि डीओपी की साइट पर नहीं आती है तब तक भी हम आवेदन नहीं देते हैं। तो आप सभी जो है इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए दोस्त, लेकिन एक चीज़ आप कर सकते हैं अभी फ़िलहाल फ़िलहाल के लिए आप केवल एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। अगर बीआरओ के नोट्स चाहिए तो आप हमें जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं सतहत्तर सैंतीस पच्चीस जीरो दो जीरो तीन पर, जिससे आपको बीआरओ के जितने भी आपकी लैंग्वेज जितने भी हैं दोस्त, आपका ट्रेड का तो खुद को करना पड़ेगा, लेकिन आपको अदर जो नोट्स हैं वो हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो के साथ, आपको इसी प्रकार जानकारी मिलती रहेगी। जय हिंद।